Hi guys, welcome back to my channel. इस video में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। मैं इस video में iOS 15.7.9 का जो नया अपडेट आया था ना, उसका रिव्यू करने वाला हूँ iPhone 6s के ऊपर। जैसे कि आप जानते हो कि एप्पल के iPhone 6s, SE first generation, 6s plus, 7 और 7 प्लस को एक नया अपडेट एप्पल ने रोल आउट किया था, जिसका सॉफ्टवेयर वर्जन था 15.7.9। और मैंने इस अपडेट को इंस्टॉल किए हुए ऑलमोस्ट जो है तीन से चार दिन हो गए हैं। आज है सैटरडे और यहाँ पर अपडेट देख सकते हो ट्यूसडे को इंस्टॉल किया था, ठीक है। और मुझे iPhone 6s से बहुत काइंड ऑफ कह सकते हो कि निराशा थी कि मेरा iPhone 6s बहुत ज़्यादा लैग करने लगा है। और इस अपडेट ने क्या कमाल की परफॉर्मेंस प्रोवाइड की है मुझे नहीं पता, लेकिन इस अपडेट ने स्टेबिलिटी ला दी है। पहले मेरा आईफोन हर बात के ऊपर हैंग करता था। अगर मैं कोई एप्लीकेशन ओपन करूँ तो डिले, अगर मैं किसी एप्लीकेशन में कोई फ़ाइल सेलेक्ट करूँ, जैसे मैं इंस्टाग्राम पर वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, रील अपलोड कर रहा हूँ, तो पहले तो मेरी फ़ोटोज़ वीडियो सेक्शन में रील्स शो नहीं होनी है। तो ये जो इशू सारे के सारे iPhone 6s में सॉल्व हुए हैं ना, लिटरली इसको फिर से रीयूजेबल बना दिया है iPhone 6s को। कैमरा ओपन करूँ तो कैमरा ब्लैक हो जाता था पहले, ठीक है, कॉल ड्रॉप बहुत ज़्यादा होती थी, लेकिन अभी मेरी पर्सनल सिम कार्ड देख सकते हो तीन बार्स दे रही है, थ्री सिग्नल्स आ रहे हैं। लिटरली बैटरी के केस में सेम है, बैटरी बैटरी वगैरह या हीटिंग वगैरह वो सेम है, हीट भी बहुत ज़्यादा करता है, बैटरी भी सेम ड्रॉप हो रही है, स्टैंड बाय में ठीक है। आपको एक बार मैं सेटिंग्स में बैटरी के स्टैट्स दिखा दूँ, मेरी हंड्रेड परसेंट हेल्थ थी, वो हंड्रेड ही रहेगी क्योंकि डुप्लीकेट बैटरी इंस्टॉल है, ठीक है। यहाँ पर आप इसके स्टैट्स देखो। सबसे पहले लास्ट की जो यूजेज है वो जस्ट सिंपली आपको नॉर्मल स्टैंड बाय में देखने को मिलेगी कि बैटरी कितनी ड्रॉप हुई है, जस्ट दस से पंद्रह परसेंट बैटरी ड्रॉप हुई है, वो चलेगा ओवरनाइट, ठीक है। iPhone 6s में आपको ये कंफर्म करने जा रहा हूँ मैं कि इस अपडेट को इंस्टॉल करने से आपकी परफॉर्मेंस जो है वो स्टेबल हो जाएगी। पहले आईफोन बात बात पर हैंग करता था, लैग होता था, लेकिन iPhone 6s अब स्मूथ हो गया है। मुझे नहीं पता किस कारण हुआ, एप्पल ने इसमें क्या फूक दिया है, लेकिन इसकी स्टेबिलिटी पहले से ज़्यादा हो गई है। मेरे को स्टोरेज स्पेस भी दो से तीन जी बी फ्री निकल के देखने को मिली। स्टोरेज स्पेस की बात करूँ तो जनरल सेक्शन में आईफोन स्टोरेज में आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे मेरा आईफोन पंद्रह जी बी प्लस ऑक्यूपाइड था, मेरे ख्याल से दो जी बी ही फ्री थी, लेकिन इस अपडेट ने कहीं से भी मेरे को चार जी बी से ज़्यादा फ्री करके दी। अभी यहाँ पर आप देख सकते हो अवेलेबल पहले दो जी बी थी और अपडेट के बाद में मेरी अवेलेबल चार जी बी हो गई। अब चाहे और यूज़ हो गई हो, अभी देख सकते हो चार से थोड़ी कम हो गई है। पहले साढ़े चार जी बी फ्री हो गई थी, लेकिन अब मैं थोड़ा और यूज़ कर रहा हूँ तो फोटोज़ वीडियोज़ शेयर की हैं दूसरे फ़ोन से, तो और ज़्यादा इधर थोड़ी ऑक्यूपाई हो गई है। लेकिन लिटरली आईफोन मैं आपको बता रहा हूँ कि स्मूथ हो गया, परफॉर्मेंस वाइज मुझे पसंद आया फ़ोन। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके ड्रॉबैक्स, चलो वो हर एक फ़ोन में होते ही हैं और पहले वो थे, लेकिन अभी भी वो अवेलेबल हैं, उनको फिक्स नहीं किया। सबसे पहले फ़ोन बहुत स्लोली चार्ज हो रहा है, आजकल के कंपैरिजन में मुझे ऐसा फील होता है कि दो घंटे में फ़ोन को चार्ज लगाऊंगा और 45 मिनट मैं इससे चार्ज कंज्यूम करूंगा, समझ रहे हो? मतलब दो घंटे फ़ोन को चार्ज करने के लिए 45 मिनट ही आप चला पाओगे। सो बैटरी बैकअप कम है, आजकल के लेवल का नहीं है, आजकल के स्टैंडर्ड्स को मैच नहीं करेगा। आपको हर बार वॉल सॉकेट के पास ही चिपके रहना पड़ेगा चार्जर के साथ। सो, मैं रिकमेंड नहीं करता आपको एज अ सेकेंडरी फ़ोन रखना है तो रख सकते हो, लेकिन प्राइमरी तो ये कहीं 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 पर भी नहीं टिक पाएगा। अगर किसी का बजट बहुत लो है तो चलो मैनेज तो फिर हर किसी को करना पड़ता है, लेकिन लिटरली परफॉर्मेंस से मैं बहुत खुश हूँ। iPhone 6s स्मूथ हो गया है यार, मतलब मेरा फेवरेट फ़ोन था और मैं बहुत निराश था कि एप्पल ने इसको क्या बना दिया है। सो मैं लिटरली खुश हूँ कि 6s जो है फिर से जान आ गई है, लैग नहीं हो रहा, स्लो है लेकिन लैग नहीं हो रहा। आपको कहीं पर भी लैग दिखाई दिया जब मैंने फ़ोन को यूज़ किया है, पहले लिटरली फ़ोन लैग करता था। क्रोम ब्राउज़र ओपन करूँ, मैंने कुछ अपनी पर्सनल एप्लीकेशंस इंस्टॉल कर रखी हैं अपने काम के लिए, पहले हर जगह पर लैग करता था, लेकिन अब iPhone 6 performance wise smooth हो गया है। फास्ट नहीं मैं बोल रहा, स्मूथ बोल रहा हूँ कि लैग नहीं करता। जो काम मैं करवा रहा हूँ ना, थोड़ा टाइम लेकर कर देगा, लेकिन कर देगा। सो बैटरी के केस में फ़ोन वैसे ही परफॉर्म कर रहा है जैसे पहले था। चार्जिंग के समय फ़ोन हीट करता है, क्योंकि मेटालिक फ़ोन है वो हीटिंग ज़्यादा महसूस होती है। चार्जिंग स्लो भी है और बैटरी काफ़ी जल्दी गिरती है, स्टैंड बाय में ठीक है। तो मैं लिटरली खुश सिर्फ इसी बात से हूँ कि परफॉर्मेंस ठीक है, चलने लायक हो गया है फ़ोन, लेकिन पावर बैंक के साथ ही चलेगा। So this was the review for iPhone 6s। Call drop के कोई भी इशू नहीं है। कॉल ड्रॉप होती है कभी कभी, 10 में से 5 बार कॉल ड्रॉप हो जाएगी। और नेटवर्क्स 4G नेटवर्क्स जो नेट की स्पीड है वो एवरेज चलेगी, कुछ डिसेंट सी है, इतनी तगड़ी वाली परफॉर्मेंस नहीं है। सो iPhone 6s की ये रिव्यू जानकर आपको कैसी लगी ये video, just let me know in the comment section. मेरा फेवरेट फ़ोन है, आप में से किन लोगों का फेवरेट है प्लीज़ बताना यार। So this was the video, thanks for watching, thank you so much.